हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम नसीम और जैसा कि आपने स्टार्टिंग में जो वीडियो देखा उस तरह का वीडियो बनाना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, तो इस वीडियो को लास्ट तक देगा। इस वीडियो को कैसे शूट करना है, कैसे एडिट करना है, सारी चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। एंड इस वीडियो को बनाने के लिए जो भी green screen black screen use करूंगा उसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद से कुछ इस टाइप से आपको वीडियो को शूट करना है। आप देख लीजिए, इस टाइप से आपको वीडियो को शूट करना है। इस तरीके से वीडियो को शूट कर लेने के बाद काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। तो मैंने काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन कर दिया है। उसके बाद से अपने वीडियो को ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने अपने वीडियो को ऐड कर दिया है। उसके बाद से इफेक्ट को ऐड करेंगे। इफेक्ट का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप डाउनलोड कर सकते हैं। बल्कि यहाँ जो भी इफेक्ट वगैरह यूज करूँगा उसका लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहले इफेक्ट को ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने इफेक्ट को ऐड कर दिया है। उसके बाद से आएंगे ब्लेंडिंग ऑप्शन में और यहाँ पर स्क्रीन कर देंगे। स्क्रीन पर क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हैं ये इसका जो ब्लैक स्क्रीन है वो रिमूव हो जाएगा। उसके बाद इसको छोटा करके अपने हिसाब से यहाँ पर लगा देंगे। और इस वीडियो को मैं जहाँ पर हाथ कुछ इस टाइप से कर रहा हूँ वहीं पर इसको ऐड करना है। आप जहाँ से एक्टिंग करेंगे वहीं पर भी इफेक्ट को ऐड कीजिएगा। उसके बाद से चाबी वाला ऑप्शन में आएंगे, इफेक्ट को सिलेक्ट करके उसके बाद से इसको पहले खींच कर बड़ा कर लेंगे। उसके बाद से आपको पिन करना है। कहाँ कहाँ आपको पिन करना है मैं आपको बता देता हूँ। पहले इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे और आप देख रहे हैं इफेक्ट थोड़ा सा आ रहा है, तो वहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और इफेक्ट को अपने हाथ पे लगा देंगे कुछ इस टाइप से। थोड़ा सा फिर से आगे बढ़ाएंगे, प्लस के आइकन में क्लिक करेंगे, इफेक्ट को थोड़ा सा फिर से इफेक्ट को हाथ पे लगा देंगे। फिर थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे, इफेक्ट को फिर से हाथ पे लगा देंगे प्लस के आइकन पे क्लिक करके। फिर से आगे बढ़ाएंगे, प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे और ये जो गोल सर्कल बन रहा है आपके सर के ऊपर लगा देंगे। फिर से आगे बढ़ाएंगे, प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, फिर से प्लस के आइकन पे क्लिक करके इस गोल वाले सर्कल को अपने हाथ के बीचों बीच लगा देना है। उसके बाद इस पोजीशन पे आएंगे जहां मैंने हाथ को आगे की तरफ किया है उस पोजीशन पे आएंगे और वहां पर पहले एक प्लस के आइकन पे डॉट करेंगे, क्लिक करेंगे। उसके बाद से थोड़े सा आगे जाकर फिर से प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और इस इफेक्ट को पूरा जूम कर देना है। कुछ इस टाइप से इसको जूम कर देना है दोनों फिंगर का यूज करके। उसके बाद से मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये इफेक्ट मैच हो गया है। उसके बाद से जो बिजली कड़कने वाली आसमान से आ रही थी, बिजली कड़क रही थी, उस इफेक्ट को ऐड करेंगे। उसका भी लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इफेक्ट को इस पोजीशन पे ऐड करना है जहाँ से मैंने ये वाला इफेक्ट लगाया है, इसी पोजीशन से उसी वाले इफेक्ट को भी ऐड करना है। तो मैं इफेक्ट को ऐड कर देता हूँ।
तो फ्रेंड्स मैंने इफेक्ट को ऐड कर दिया है। उसके बाद से फिर से ब्लेंडिंग ऑप्शन में आएंगे और इसको स्क्रीन कर देंगे। स्क्रीन करने के बाद इसको बड़ा करके यहाँ पर लगा देंगे और थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे, आप देख सकते हैं इसको इस तरह से बड़ा करके आगे लगा देंगे। फिर से थ्री डॉट का ऑप्शन में आएंगे, डुप्लीकेट कर लेंगे इसको और डुप्लीकेट करके आप इधर भी लगा सकते हैं। इसको मैं थोड़ा क्रॉप कर देता हूँ ये वाला पार्ट और इसको छोटा करके इस तरह से टेढ़ करके टेढ़ा करके यहाँ पर लगा दूंगा। इसको फिर से डुप्लीकेट कर लूँगा। डुप्लीकेट करने के बाद इसको टेढ़ा करके इस तरफ लगा दूंगा। तो वीडियो कुछ इस टाइप से हो जाएगा। उसके बाद से बादल वाले इफेक्ट को ऐड करेंगे जो बैकग्राउंड में हम लगाने वाले हैं, स्काई में लगाने वाले हैं, उस इफेक्ट को ऐड करेंगे, सॉरी उस पीएनजी को ऐड करेंगे। तो मैंने एक बादल वाला पीएनजी गूगल से डाउनलोड किया था, मैंने उसको ऐड कर दिया है। उसके बाद से क्रॉपिंग ऑप्शन में मास्क को इनेबल करेंगे, फेदर को बढ़ा देंगे, फुल कर देंगे और इस सर्कल को हटाकर शेप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद से कुछ इस टाइप से बड़ा करके आसमान में लगा देंगे और थोड़ा इधर से भी क्रॉप कर देंगे। उसके बाद इसको बड़ा करके यहाँ पर लगा देंगे। उसके बाद से आएंगे ब्लेंडिंग ऑप्शन में। ब्लेंडिंग ऑप्शन में आने के बाद आपको ये वाला सॉफ्ट लाइट वाला सेट कर देना है। यहाँ सॉफ्ट लाइट लिखा हुआ है, इस पर सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद से बादल वाले पीएनजी पे क्लिक करेंगे, चाबी के ऑप्शन में आएंगे और पहले इसको स्लाइड करके पीछे कर देंगे। उसके बाद से जहाँ तक इमेज है वहाँ तक जाएंगे और प्लस के आइकन पे क्लिक कर देंगे और इसको इस तरीके से भगा कर लाकर यहाँ पर लगा देंगे। उसके बाद से मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं वीडियो बन के रेडी हो चुका है। उसके बाद से पहले इसको एक्सपोर्ट कर लेंगे। अभी पूरी तरीके से वीडियो नहीं बना है तो पहले इसको एक्सपोर्ट कर लेंगे। अभी इस वीडियो में ट्रांजिशन भी ऐड करना है तो वो हम वी एन वीडियो एडिटर से करेंगे। पहले इसको एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को एक्सपोर्ट करने के बाद वी एन वीडियो एडिटर को ओपन करेंगे। उसके बाद से प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके अपने वीडियो जो काइन मास्टर में सेव किया है, एक्सपोर्ट किया है, उसको यहाँ से ऐड कर लेंगे। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका पूरा वीडियो आ जाएगा जितना आपका फोल्डर में रहेगा। तो आपने जो काइन मास्टर में एक्सपोर्ट किया है उसको ऐड कर लेंगे। तो यहाँ से मैं इस वीडियो को ऐड कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने वीडियो को ऐड कर दिया, आप देख सकते हैं मैंने वीडियो को ऐड कर दिया है। उसके बाद से पहले स्टार्टिंग में एक ट्रांजिशन लगाने वाला हूँ। तो ट्रांजिशन लगाने से पहले पहले इस वीडियो को कट कर लेते हैं। मैं तीन पार्ट में डिवाइड करके कट कर रहा हूँ। आप जितना पार्ट में कट करके डिवाइड करना चाहते हैं उतना कट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से इसको कट कर देता हूँ। आप जितना ट्रांजिशन यूज करना चाहते हैं उसके हिसाब से आप इसको कट कर लीजिएगा।
मैं यहाँ दो कट किया हूँ तो मैं तीन ट्रांजिशन ऐड कर सकता हूँ, बट मैं यहाँ दो ही ट्रांजिशन ऐड करूँगा। तो ट्रांजिशन ऐड करने के बाद यहाँ पहले वाले टुकड़े पे आ चुका हूँ। उसके बाद से एफएक्स का ऑप्शन यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारा ट्रांजिशन मिल जाएगा। तो मैं यहाँ जूम आउट वाला ट्रांजिशन यूज़ करूँगा, आप देख सकते हैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो कुछ इस टाइप से ये इफेक्ट आएगा। उसके बाद से मैं पहला वाला ट्रांजिशन प्ले करके दिखा देता हूँ कि वीडियो बन के रेडी हो चुका है। तो आप देख सकते हैं पहला ट्रांजिशन ऐड हो चुका है। मैं दूसरे वाले में ट्रांजिशन ऐड नहीं करूंगा, बल्कि तीसरे वाले में ऐड करूंगा। ये तीसरा वाला टुकड़ा पर मैं आ गया हूं। यहाँ पर एफएक्स का ऑप्शन, इस पर क्लिक करूंगा और इसमें से जो मुझे अच्छा लग रहा है उसको सिलेक्ट कर दूंगा। तो मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। इस ट्रांजिशन को बहुत ही अच्छा लग रहा है। उसके बाद से मैं आपको पूरा वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। वीडियो बन के रेडी हो चुका है। तो आप देख सकते हैं वीडियो बन के रेडी हो चुका है। उसके बाद से यहाँ एक्सपोर्ट बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको ओके पे क्लिक करके यहाँ से इसको एक्सपोर्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा नीचे comment करके जरूर बताइएगा और आप हमारे चैनल पर ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ऑल पे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।